जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 5.2 का क्वेश्चन नंबर 14। इसमें हमें दो समांतर श्रेणी दी गई है। पहली समांतर श्रेणी है तिरसठ, पैंसठ, सिक्सटी सेवन, सो ऑन, ठीक है। और दूसरी समांतर श्रेणी है तीन, दस, सत्रह, सो ऑन, ठीक है। तो इसमें हमें क्वेश्चन में पूछा है कि दो समांतर श्रेणी में कौन से पद पर वो समान होंगी, ठीक है। दो समांतर श्रेणी है, उसमें पूछा है कि कौन से पद पर वो समान होंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली समांतर श्रेणी की बात करते हैं यहाँ, तो इसमें ए हो जाएगा सिक्सटी थ्री और डी सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को करेंगे माइनस, यानी कि sixty five minus sixty three, तो ये हो जाएगा टू। अब यहाँ फार्मूला लिखते हैं ए एन बराबर A plus N minus one D, okay. तो ए की जगह तिरसठ प्लस एन माइनस वन और डी है हमारा टू। ये हो गई पहली समांतर श्रेणी की बात, ओके। अब यहाँ पर दूसरी समांतर श्रेणी देख लेते हैं। इसमें देखो, इसमें दूसरी समांतर श्रेणी है तो डिफरेंस बताने के लिए यहाँ बड़ा ए और यहाँ बड़ा डी हम लगा देंगे। तो ए इसमें हो जाएगा तीन और डी क्या होता है, सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करना, यानी कि ten minus three is equal to seven. अब इसका फार्मूला हम लिख देंगे ए एन बराबर बड़ा A plus N minus one बड़ा डी। तो यहाँ पर ए क्या है तीन और डी क्या है सेवन। तो ये दूसरी समांतर श्रेणी की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब यहाँ पर हमें जो क्वेश्चन में बोला गया है वो बोला गया है कि कौन से पद पर वो समान होंगी। तो जो हमारी पहली समांतर श्रेणी की वैल्यू आई है फार्मूले से वो यहाँ लिख देंगे, ठीक है। यानी कि ए एन बराबर बड़ा ए एन, दोनों समांतर श्रेणी की जो वैल्यू आई है फार्मूला लगाने के बाद उन दोनों को हम बराबर लिख देंगे, ठीक है। अब बहुत सिंपल हो गया है, अब इसे हम सॉल्व कर देंगे। सिंप्लीफाई करना है, देखो कैसे करते हैं। सिक्सटी थ्री दो की गुणा हो रही है इससे, तो दो एकम दो एन माइनस प्लस माइनस दो एकम दो, ओके। यहाँ पर three as it is, seven से गुणा हो रही है, सात एकम सात एन माइनस प्लस माइनस सात एकम सात, ओके। अब यहाँ पर देखिए sixty three minus two sixty one plus two N as it is, सात में से तीन गया तो minus four, seven N as it is. अब एन वाले नंबर्स को एक तरफ ले जाएंगे और बिना एन वालों को एक तरफ, ओके। तो यहाँ पर देखिए प्लस सेवन का पक्षांतरण तो माइनस सेवन एन, ओके। और यहाँ पर सिक्सटी वन का पक्षांतरण होगा तो प्लस सिक्सटी वन है, यहाँ आके माइनस सिक्सटी वन।
सात में से दो गए माइनस फाइव एन, because बड़ा माइनस का नंबर है तो यहाँ माइनस आएगा, माइनस माइनस प्लस, तो sixty one plus four sixty five, बड़ा नंबर माइनस का है तो यहाँ माइनस, यहाँ पर माइनस से माइनस हो गया कट। ओके, अब ये पाँच यहाँ गुणा हो रहा है, इसका पक्षांतरण होगा तो ये भाग हो जाएगा। ठीक है, भाग होगा तो पाँच से हम सिक्सटी फाइव को भाग करेंगे तो यहाँ आएगा एन बराबर तेरह, यानी कि दो समांतर श्रेणियों का एनवा पद समान होगा तेरहवें पद पर। ठीक है, जो हमारी समांतर श्रेणी है वो तेरहवें पद पर एक समान होंगी। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।